हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Bj Education में। दोस्तों आज हम सेक्शन टेस्ट दे रहे हैं, ठीक है। सिर्फ एक, जैसे आप क्या बोलते हैं आर्ट एंड कल्चर, ठीक है, जो जीके में आर्ट एंड कल्चर टॉपिक है, जिसमें आपके टोटल दस क्वेश्चन होंगे, आपको सात मिनट में करने होंगे। एक राइट क्वेश्चंस का चार नंबर मिलेगा, ठीक है, दो नंबर मिलेगा, और गलत होगा तो zero point two five negative marking हो जाएगी, ठीक है। तो वो देखते हैं, बढ़ते हैं, ठीक है। पहला सवाल है, जागोई भारतीय शास्त्रीय नृत्य के निम्नलिखित में से किस रूप की एक प्रमुख शैली है, ठीक है। तो जागोई जो है वो आपकी मणिपुरी से संबंधित शैली है। भारत के किस राज्य में निशागंधी नृत्य उत्सव मनाया जाता है? जो निशागंधी नृत्य उत्सव है दोस्तों, तो वो केरल में मनाया जाता है, ठीक है। अगला है, सोनल मानसिंह को निम्नलिखित में से किस शास्त्रीय नृत्य शैली के लिए संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो वो ओडिसी से संबंधित है, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा आंध्र प्रदेश का एक शास्त्रीय नृत्य रूप है? तो कुचिपुड़ी आपका आंध्र प्रदेश का एक शास्त्रीय नृत्य है। निम्नलिखित में से किस राज्य में मकर संक्रांति को पेड़ा पांडुगा के रूप में मनाया जाता है? तो मकर संक्रांति को पेड़ा पांडुगा के रूप में मनाया जाता है, तो वो है आपका आंध्र प्रदेश, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य रूप सिक्किम से संबंधित है? तो तासी शब्द जो नृत्य रूप है वो सिक्किम से संबंधित है। अगला है, डॉट डॉट के हिंदू महीने में हिंदू देवता भगवान शिव के सम्मान में महाशिवरात्रि मनाई जाती है। तो कौन सा महीना होता है? शिवरात्रि आपको पता है ना, फरवरी में मनाई जाती है, तो उसे फागुन कहते हैं, ठीक है, हिंदी में। अगला है, अलरमेल वल्ली पद्म भूषण प्राप्त करने वाली एक शास्त्रीय नर्तकी को डॉट डॉट के लिए जाना जाता है, तो वो भरतनाट्यम के लिए जाना जाता है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा त्योहार असम में देवी कामाख्या के मासिक धर्म की अवधि को चिन्हित करता है? तो वो अंबुबाची मेला है, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा फसल उत्सव मुख्य रूप से पश्चिमी ओडिशा के लोगों द्वारा मनाया जाता है? ठीक है, तो पश्चिमी ओडिशा के लोगों के द्वारा मनाया जाने वाला नुआखाई है, ठीक है। सेव करते हैं, अगर हम यस करते हैं तो आप देखेंगे कि बीस में से बीस करेक्ट है। इसमें अटेम्प्ट और भी दिए गए हैं। अगर पहला अटेम्प्ट देखते हैं तो पहला अटेम्प्ट है जिसमें एट करेक्ट है, ठीक है। यहाँ पे है एट क्वेश्चन करेक्ट है, इनकरेक्ट कोई भी नहीं है, अनअटेम्प्टेड दो क्वेश्चन अनअटेम्प्टेड थे, ठीक है।
अगर दूसरा अटैम्प्ट देखते हैं तो दूसरा अटैम्प्ट में फिर ट्वेंटी बाई ट्वेंटी है और तीसरा अटैम्प्ट अभी दिया था जिसमें बीस में से बीस है, ठीक है। तो ये आपकी कट ऑफ जो आपकी है वो यहाँ पे दिखाई है कि जनरल की बारह में से चौदह अप्रोक्स जाएगी, ठीक है, अगर दस नंबर का पेपर माना जाता है। अगर चालीस का होता है जिसमें चालीस मार्क्स का माना जाता है तो उसमें चौबीस पच्चीस से अब भी रहती है। अगर आपका मैथ अगर आपकी वीक है तो आपको इसमें कवर करना पड़ेगा, ठीक है। वीडियो आपका कैसा लगा, थोड़ा भी अगर इंफॉर्मेटिव रहा आपके लिए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अगर चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसे वीडियो हमारे चैनल में अपलोड किए जाते हैं और एसएससी रिलेटेड कोई अपडेट आती है या फिर अगर आप उत्तराखंड से रिलेटेड कोई अपडेट, जैसे आप बीएड कर रहे हैं या फिर उत्तराखंड का कोई फॉर्म भरा है तो उससे कोई भी अपडेट आती है तो आपको बताया जाएगा। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp का लिंक हमने डाला है, जो WhatsApp चैनल है Bj Education करके, उसका लिंक डाला है, तो आप क्या बोलते हैं WhatsApp से भी जुड़ सकते हैं। वहाँ जो इमीडिएट रिएक्शन होता है वहाँ आपको अपडेट कर दिया जाता है, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें।